नमस्कार मित्रों, successpoint में आप सभी का स्वागत है। मैं ऋतिक। आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ का पोएम जिसका नाम है Amanda. इसके लेखक हैं रॉबिन क्लेन। वीडियो शुरू होने से पहले मैं छोटा सा प्रॉमिस करूंगा, यदि आप इस वीडियो के अंत तक बने रहें तो आज के बाद इस पोएम में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। चलिए पोएम पर चलते हैं। इस पोएम में रॉबिन क्लेन ने माँ और बेटी का वर्णन किया है, जिसमें माँ अपनी बेटी की परवाह करती है, लेकिन बच्चों को लगता है कि वे नियंत्रण में हैं, इसलिए वे अलग ही कल्पना करते हैं। Don't bite your nails Amanda. Bite मतलब होता है मुंह से कोई वस्तु काटना, नेल्स मतलब हो गया नाखून। तो अपने नाखूनों को मत काटो Amanda. उसकी माँ बोल रही हैं कि अपने नाखूनों को मत काटो Amanda. Stop don't hunch your shoulders Amanda. Hunch मतलब होता है झुकाना, शोल्डर्स मतलब होता है कंधे। तो अपने कंधों को मत झुकाओ Amanda. Stop that slouching sit stop that slouching and sit up straight Amanda. Slouching मतलब होता है आगे झुककर बैठना, तो आगे झुककर मत बैठो Amanda, और सिट अप स्ट्रेट और सीधा होके बैठो। Stop that slouching and sit up straight. Slouching मतलब होता है आगे की ओर झुककर बैठना। तो उसकी माँ बोल रही हैं कि झुककर मत बैठो, सिट अप स्ट्रेट सीधा बैठो Amanda. फिर से रिवीजन करते हैं। Don't bite your nails Amanda, अर्थात अपने नाखूनों को मत काटो Amanda. Don't hunch your shoulders Amanda, अर्थात अपने कंधों को मत झुकाओ Amanda. Stop that slouching and sit up straight, अर्थात आगे झुककर मत बैठो, सीधा बैठो Amanda. There is a languid emerald sea where the sole inhabitant is me, a mermaid drifting blissfully. अर्थात लैंग्वेज मतलब होता है शांतिपूर्वक, इमीरेल्ड सी मतलब होता है नीला समुद्र, इनहेबिटेंट मतलब होता है निवासी, मरमेड मतलब होता है जलपरी, ड्रिफ्टिंग मतलब होता है शांतिपूर्वक घूमना, ब्लिसफुली मतलब होता है आनंददायक। तो ये ब्रैकेट्स वाला खुद Amanda के खुद की कल्पना है, तो हम यहाँ से या, यहाँ से अर्थ को उठाएंगे। ए मरमेड, काश मैं एक जलपरी होती, इमीरेल्ड सी इनहेबिटेंट और नीले समुद्र की निवासी होती। काश मैं एक जलपरी होती और नीले समुद्र की निवासी होती। तो वहाँ पर आराम से शांतिपूर्वक घूम रही होती। फिर से, काश मैं एक जलपरी होती और नीले समुद्र की निवासी होती, जहाँ पर शांतिपूर्वक आराम से घूम रही होती। Did you finish your homework Amanda? अब वो Amanda की माँ बोल रही हैं, did you finish your homework Amanda, क्या तुमने अपना होमवर्क फिनिश कर लिया है, ख़त्म कर लिया है Amanda? Did you tidy your room? Tidy मतलब होता है साफ करना। Did you tidy your room Amanda? Amanda क्या तुमने अपना कमरा साफ कर लिया? I thought, मुझे याद है, I told you, मैंने तुमसे कहा था, to clean your shoes Amanda, कि तुम अपने जूते साफ कर लो Amanda. I thought, मुझे याद है, I told you, मैंने तुमसे कहा था कि तुम अपने जूते क्लीन कर लो, साफ कर लो Amanda. फिर से, did you finish your homework Amanda, क्या तुमने अपना होमवर्क कर लिया है Amanda? Did you tidy your room Amanda, क्या तुमने अपना कमरा साफ कर लिया है? I thought, मुझे याद है, I told you, मैंने तुमसे कहा था कि अपने जूतों को साफ कर लो Amanda. I am an orphan roaming the street, I pattern soft dust with hashed bare feet, the silence is golden, the freedom is sweet. Bracket वाला अब फिर से Amanda खुद की कल्पना कर रही है। काश मैं एक अनाथ होती, आर्फन मतलब होता है अनाथ, काश मैं एक अनाथ होती, रोमिंग मतलब होता है घूमना, काश मैं एक अनाथ होती है, रोमिंग the street, street मतलब होता है गली या सड़क, और गलियों में घूम रही होती। काश मैं एक अनाथ होती या और गलियों में या सड़कों पर घूम रही होती। I pattern soft dust with my hashed bare feet. Pattern मतलब होता है आकृति, सॉफ्ट मतलब होता है कोमल, डस्ट मतलब धूल, हैश्ड मतलब होता है शांत, बेयर फीट मतलब होता है नंगे पैर। तो I pattern soft dust with my hashed bare feet, अर्थात वहाँ पर अपने शांत और नंगे पैरों से कोमल धूल पर आकृतियाँ बना रही होती। काश मैं एक अनाथ होती और सड़कों पर घूम रही होती तो मैं वहाँ पर अपने शांत और नंगे पैरों से कोमल धूल पर आकृतियाँ बना रही होती। The silence is golden, The silence is golden अर्थात शांति जो है वो सोने के समान है। शांत रहना बहुत कीमती है, सोना कीमती होता है। तो द साइलेंस इज गोल्डन अर्थात शांति जो है या चुप रहना सोने के समान है। द फ्रीडम इज स्वीट, और आज़ादी सुखद है। Don't eat the chocolate Amanda, Amanda chocolate मत खाओ। रिमेंबर, तुम्हें याद है ना, योर योर एकेन, एकेन मतलब होता है मुहासे या पिंपल भी बोल सकते हैं। रिमेंबर, तुम्हें याद है ना कि चॉकलेट खाने से तुम्हारे तुम्हें मुहासे निकल जाते हैं। Don't eat the don't eat that chocolate Amanda, Amanda chocolate मत खाओ। रिमेंबर, तुम्हें याद है ना कि इससे तुम्हें मुहासे आ जाते हैं Amanda. Will you please look at me, क्या तुम मुझे देखोगी? व्हेन आई स्पीकिंग यू, जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ Amanda. Will you please look at me, क्या तुम मुझे देखोगी? When I speaking you Amanda, जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ। I am Rapunzel, I have not a care, life in a tower is tranquil and rare, I will certainly never let down my bright hair. I am Rapunzel, काश मैं रूपेंजल होती, Amanda सोच रही है। रूपेंजल, रूपेंजल की कहानी आप लोग सुने होंगे, उसमें एक चुड़ैल होती है जो एक बड़ी सी मीनार पर रहती है और वो नीचे तभी जाती है जब अपने बालों को नीचे लटकाती, तभी कोई उस मीनार तभी उस मीनार पे कोई जा सकता है या आ सकता है। इमेज में आप देख रहे हैं, काश मैं एक रूपांजल होती, I have not a care, तो मुझे जीवन में किसी चीज़ की परवाह नहीं होती। काश मैं एक रूपांजल होती तो मुझे जीवन में किसी की भी कोई परवाह नहीं होती। Life in a tower is tranquil and rare, rare मतलब होता है दुर्लभ, ट्रैंकल मतलब होता है शांतिपूर्वक, और टावर में मेरा जीवन बहुत शांति से बीतता, और टावर में मेरा जीवन बहुत ही शांति और दुर्लभ से बीतता। I will certainly never let down my bright hair, मैं निश्चित रूप से अपने चमकीले बालों को नीचे कभी नहीं कभी नहीं लाती। तो मैं निश्चित रूप से अपने चमकीले बालों को कभी भी नहीं लाती। फिर से, काश मैं एक रूपांजल होती तो मुझे जीवन में किसी भी चीज़ की कोई परवाह नहीं होती और मेरा जीवन टावर में शांतिपूर्वक बीतता और मैं निश्चित रूप से अपने बालों को नीचे कभी नहीं लटकाती। अर्थात जब बालों को नीचे नहीं लटकाएगी तो ना तो कोई ऊपर जा सकता है और ना ही कोई नीचे आ सकता है। Stop dash sulking at once Amanda. Sulking मतलब होता है खिन्न या रोने जैसा मुंह बनाना, उदास होना। तो रोने जैसा मुंह मत बनाओ Amanda. You are always so moody Amanda, अर्थात तुम्हारा मूड हमेशा खराब क्यों रहता है Amanda. एनीवन वुड थिंक, यदि कोई भी तुम्हें देखेगा तो यही सोचेगा दैट आई नैग्ड। नैग्ड मतलब होता है कोसना, डांटना। तो यही सोचेगा कि मैंने तुम्हें डांटा है Amanda. वीडियो पसंद आई हो तो अपने मित्रों के साथ भी share कीजिए ताकि वे भी इसका लाभ ले सकें।